में मसकार दोस्तों, आज मैं explain करने जा रहा हूँ ही टू की skin of for me film जो की एक love story पे based है Basically एक लड़के पे जो अपने love के लिए अपनी body की skin तक sacrifice कर लिता है Mostly मैं इस channel में movie story explain करता हूँ पर आज मैं एक short film explain करने जा रहा हूँ क्योंकि इस film में बस इसी couple की story नहीं है पहले movie की story explain कर लेता हूँ So let's begin with explanation He2G skin of for me एक short film है जो Ben Astron ने direct की है ये short film देखकर आपको नहीं लगेगा कि ये एक किसी college student ने बनाई है और इस film में story flow and work बहुत high level का किया गया है जो मैं really appreciate करता हूँ इस movie की story में boyfriend दिखाया गया है जो अपनी skin निकाल रहा होता है ताकि वो अपनी girlfriend को और attractive लगे वो अपनी girlfriend से बहुत प्यार करता है और बीना second third lie ये step ले लेता है फिर जब वो अपनी girlfriend के सामने आता है तो वो उसे देखकर काफी खुश होती है उसे उसकी body पहले से काफी अच्छी लग रही होती है यहाँ देखकर लगता है उसका ये decision सही था और इससे उन दोनों की bonding और strong हो जाती है इससे उसकी girlfriend काफी खुश होती है और दूसरी side उसका गर का काम double हो जाता है जैसे जब वो उड़ती है उससे extra काम करना पड़ता है जैसे कपड़े वाश करना, floor वाश करना, curtain वाश करना क्योंकि blood साफ करना पड़ता है ने तो smell होती है starting में ये सब manage भी कर लेती है और कुछ दिन बाद उसके boyfriend को job में client मिलने में भी problem आती है और उससे थंड भी ज्यादा लगती है उसकी skin की वज़ा से और तो यहां से देरे देरे सब change होने लगता है पर उसकी girlfriend बोलती है I know तुम manage कर लोगे seriously जिसने अपने प्यार के लिए ये सब किया उसकी खुशी के लिए इतना बड़ा step लिया still वो बोलती है I know तुम manage कर लोगे इस पूरी movie का concept and meaning मैं end में बताऊँगा चलो story में वापिस आती है फिर यहां इनके happy relationship में tension आ जाती है जो कि इन पर साफ साफ जलक रही होती है जैसे वो dinner कर रहे होते हैं पर ज्यादा बात नहीं करते still यहां तक यह couple सब खुशी से manage कर रहे होते है पर इस relationship का सही turning point तब आता है जब उसके friends dinner में आते हैं और उसे पूचते है क्या तुम अपनी skin को miss करते हो और कैसा लगता है अब ऐसे जीने में तो यह सब बातों से उसे काफी realize होता है और उसके face में finally regular दिखता है और उसे कहीं ना कहीं लगता है यह relationship हम दोनों का था और यह decision बस मैंने लिया तो उसके mind में और भी बहुत सारे thoughts आते हैं जब वह साथ bad पे later होते हैं उसका boyfriend उसको देखता है गुर रहा होता है और उसके mind में उस समय काफी thoughts भी चल रहोते हैं इसी के साथ उसका boyfriend उसकी skin pull करता है इसी के साथ यहां movie का end हो जाता है वाव इससे perfect movie का starting और end नहीं हो सकता इस movie में बहुत powerful message दिये गया है जैसे जो कि हर relationship में समझना जरूरी होता है जैसे कि relationship दोनों तरफ से चले तब balance रहता है boyfriend ने अपनी skin sacrifice की उसने खुद को पूरी तरह चेंज किया इस नोट ट्रू रिलेशन्शिप शही रिलेशन्शिप वो होता है जिसमें वो तुम्हारा best version बाहर आए ना कि तुम्हें change करे love में सब sacrifice सही है सही रहता है पर skin निकालना ये weird decision कभी नहीं ये completely मेरे thought है इस short film को लेके please आप अपने thought share करो comment box में ये decision सही था या गलत और relationship में क्या सबसे ज़्यादा जरूरी होता है क्या होना चाहिए सबसे जरूरी होता है